नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by Nirajsir में। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। मित्रों, आप तैयारी TGT Art की कर रहे हैं तो आप TGT Art की तैयारी में व्यस्त हैं, बहुत बढ़िया बात है, व्यस्त रहिएगा मित्रों। 148 पदों पर भर्ती है और इसमें आपको फाइनली सिलेक्शन लेना है, इसलिए आप व्यस्त हैं। खूब ज़्यादा ईमानदारी के साथ मेहनत करना, निश्चित रूप से आपके लिए एक सीट फिक्स होगी। मित्रों, अब ज़्यादा देरी न करते हुए हम क्लास की तरफ चलेंगे। आज की जो क्लास होगी यह क्लास नंबर 22 होगी और इस क्लास नंबर 22 में हम लोग क्या देखेंगे, यहाँ पर हम 10 का डोज का भंडारा देखेंगे। 10 का डोज का भंडारा मित्रों, कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस होंगे, थोड़ा फास्ट करेंगे यानी रिवीजन टाइप का होगा, तो उन्हें देखने का प्रयास करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, सेंट्रल डिजाइनर संस्थान लखनऊ के प्रथम निर्देशक कौन रहे? नाम वीरेश्वर सेन का दिया गया, जोगेन चौधरी का दिया गया, दिनकर कौशिक का दिया गया और भूपेन खक्कर का नाम दिया गया। सेंट्रल डिजाइनर संस्थान लखनऊ के पहले निर्देशक कौन बने मित्रों? तो इनके पहले निर्देशक के रूप में वीरेश्वर सेन का नाम आता है। आपको सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है। A is the right answers लगाओ मित्रों। अगला क्वेश्चंस देखेंगे, 2 नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है रानी खेत के खेत, रानी खेत के खेत जैसा प्रमुख चित्र किस कलाकार ने बनाया? नाम नलिनी मौलनी का दिया गया है, अविनाश का दिया गया है, we are Khajuria का दिया गया और वी एन आर्या का नाम दिया गया। रानी खेत के खेत जैसा बढ़िया रचना मित्रों जो आपका है वह कलाकार का नाम अविनाश है। अविनाश के द्वारा बनाई गई रचना है, तो आपको सही जवाब सी के साथ देना पड़ेगा। C is the right answers लगाना होगा। अगला क्वेश्चंस देखेंगे, 3 नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे है। क्या कह रहा है मित्रों, नारी आकृतियों को मासूमियत से किसने अंकित किया? नाम दिया गया मित्रों, नंदलाल बसु ने नारियों को मासूमियत में दर्शाया है, बी प्रभा ने बनाया है, नागजी पटेल ने ऐसी रचना की या फिर हिम्मत शाह के द्वारा की गई है। मित्रों, जब नारी की मासूमियत वाली रचना की बात करें तो सही जवाब वी के साथ लगाना है, V is the right answer देना है। अगला क्वेश्चन मित्रों 4 नंबर आएगा। प्रश्न संख्या 4 आपसे क्या कह रहा है? आपसे कह रहा है एम एफ हुसैन ने किस फिल्म को 100 बार देखा? कितनी बार? 100 बार देखा। नाम नाचे मयूरी का है, मीनाक्षी का है, जमीन का है और बिन बाजे बराती का है। मित्रों आपसे पूछ लिया गया मकबूल फिदा हुसैन ने कौन सी फिल्म को 100 बार देखा है, तो वह फिल्म का नाम है मित्रों बिन बाजे बराती। इसको एम एफ हुसैन ने 100 बार देखने का काम किया, यानी सही जवाब डी के साथ लगाना पड़ेगा। D is the right answer बनाना पड़ेगा।
अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे, पाँच नंबर क्वेश्चंस आएगा, जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी किस स्कूल के प्राध्यापक थे? नाम दिया गया जे जे स्कूल ऑफ आर्ट्स के रहे हैं, लखनऊ कला महाविद्यालय के रहे हैं, शांति निकेतन के रहे या फिर इनमें से कोई नहीं। जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी ये कौन से स्कूल के प्राध्यापक हैं मित्रों? तो इनके स्कूल का नाम जे जे स्कूल ऑफ आर्ट्स है, इसलिए आपको सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है। A is the right answers बनाना है। अगला क्वेश्चन छः नंबर आएगा, आपसे पूछा गया माइकल एंजेलो और राफेल की अनुकृतियां किसने बनाई? नाम ए के स्वामी का दिया गया, नंदलाल बसु का दिया गया, अर्नेस्ट वेनफील्ड हेवेल का दिया गया और उनमें से कोई नहीं। माइकल एंजेलो और राफेल की जो अनुकृतियां तैयार की जाती हैं मित्रों, वो नंदलाल बसु के द्वारा तैयार की जाती हैं। तो आपको सही जवाब सी के साथ देना पड़ेगा, C is the right answers बनाना पड़ेगा। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपका सात नंबर होगा, आपसे पूछ रहा है अनोखी museum of hand print. Anokhi museum of hand print कहाँ स्थित है? नाम दिया गया पटना में स्थित है, नागपुर में स्थित है, गोवा में स्थित है या फिर जयपुर में स्थित है। अनोखी म्यूजियम ऑफ हैंड प्रिंटिंग। अगर मित्रों ये दृश्य पूछा जाए कहाँ पाया जाएगा अनोखी म्यूजियम ऑफ हैंड प्रिंट, तो ये आपके जोधपुर नहीं जयपुर शहर में है। सही जवाब डी के साथ लगाना, D is the right answers बनाना। अगला क्वेश्चन आएगा जो आपका आठ नंबर होगा, आपकी स्क्रीन पे होगा। कह रहा है भुवनेश्वर नगर का वास्तुकार कौन था? नाम दिया गया कोर्निस वार्गर थे, कार्बूजियर थे, विद्याधर थे या फिर जाब चारनाक थे। भुवनेश्वर नगर के वास्तुकार के रूप में जब बात आए तो आपको कोनिस वर्गर का नाम देना होगा। First is the right answer देना होगा। अगला क्वेश्चन मित्रों आपका है नौ नंबर, आपसे पूछा जा रहा है हल्के पीले रंग का विशालकाय हाथी का चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है? हल्के पीले रंग की बात हो रही है, बड़ा सा हाथी का दृश्य है, क्या बांदा से मिला है, होशंगाबाद से मिला है, मिर्जापुर से मिला या फिर बेल्लारी से प्राप्त हुआ है? मित्रों अगर सभी ऑप्शंस देखें तो हल्के पीले रंग का जो विशाल हाथी का दृश्य होगा, हा से हाथी, हा से होशंगाबाद, तो आपको सही जवाब हा हा कामन लेकर के सी के साथ लगा लेना है। C is the right answer बना लेना है। अगला क्वेश्चन दस नंबर आएगा, आपसे पूछा जा रहा है राम राज्य हो, बैजू बावरा हो, झनक झनक पायलिया बाजे हो, ये सब फिल्में हैं मित्रों, ये किसने बनाई? नाम राम गोपाल विजयवर्गीय का है, नंदलाल बसु का है, कनु देसाई का है और शैलेंद्रनाथ डे का नाम दिया गया। राम राज्य हो मित्रों, बैजू बावरा हो, झनक झनक पायलिया बाजे हो, ये सब बढ़िया रचनाएं हैं मित्रों, और ये जो बढ़िया रचनाएं हैं वो आपकी कन्नू देसाई की हैं, इसलिए आपको सही जवाब बी के साथ देना पड़ेगा। B is the right answers बनाना पड़ेगा। अगले क्वेश्चंस पे अगर चला जाए तो अगला क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे है, आपसे कह रहा है जयपुर ब्लू पॉटरी के पुनरुत्थान की पृष्ठभूमि में कौन था? नाम दिया गया के वी जेन्ना थे, कृपाल सिंह शेखावत थे, देवीलाल पाटीदार थे या फिर मनसिमरन सिंह थे। जयपुर ब्लू पॉटरी के पुनरुत्थान के पृष्ठभूमि में कौन था मित्रों? तो पुनरुत्थान के लिए कृपाल सिंह शेखावत का नाम आएगा। सही जवाब सी के साथ देना पड़ जाएगा। C is the right answer लगाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन दो नंबर है आपकी स्क्रीन पे। आपसे कह रहा है मित्रों, राजस्थानी चित्रकला का आरंभिक स्वरूप किस शैली से प्रभावित था? नाम दिया गया मुगलिया शैली से प्रभावित है, पहाड़ी शैली से प्रभावित है, दक्कनी शैली से प्रभावित है या फिर अपभ्रंश शैली से प्रभावित है। राजस्थानी चित्रकला का आरंभिक स्वरूप कौन सी शैली से प्रभावित है? तो मित्रों वह शैली होती है आपकी अपभ्रंश शैली से प्रभावित है। तो सही जवाब डी के साथ लगा लेना, D is the right answers बना लेना। अगला क्वेश्चन तीन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे क्या कह रहा है? पीला मसीहा कलाकारी है, नाम दिया गया पॉल गॉर्गिन की रचना है, हेनरी मोतिस की है, सल्वाडोर डाली की है या फिर वॉन गॉग की है। पीला मसीहा कलाकारी है, पीला मसीहा मित्रों पॉल गॉर्गिन की है, तो आपको सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है, A is the right answers बनाना है। अगला क्वेश्चन मित्रों चार नंबर है आपकी स्क्रीन पे है। आपसे पूछा जा रहा है उदासी किस चित्रकार के चित्रों का अस्थाई भाव बताया गया? तो उदासी कौन से चित्रकार का अस्थाई भाव है? एम एफ हुसैन का है, सैयद हैदर रजा का है, राम कुमार का है या फिर फ्रांसिस न्यूटन सूजा का है। उदासी कौन से चित्रकार का अस्थाई भाव है मित्रों? तो राम कुमार का अस्थाई भाव है। आपको सही जवाब वी के साथ देना पड़ेगा, B is the right answers बनाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन मित्रों पाँच नंबर है आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है किन दो चित्रकारों ने वाराणसी श्रृंखला पर काम किया? नाम आता है राम कुमार और एम एफ हुसैन ने किया है, सैलोज मुखर्जी और राम कुमार ने किया है, के एस कुलकर्णी और एन एस वेंद्रे ने किया है या फिर इनमें से कोई नहीं। वाराणसी श्रृंखला पर किन दो कलाकारों ने काम किया मित्रों? तो वह दो चित्रकार एम एफ हुसैन और राम कुमार हैं। तो हमें सही जवाब राम कुमार और एम एफ हुसैन के साथ देना पड़ेगा। First is the right answers लगाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन छह नंबर आएगा आपकी स्क्रीन पे है। कह रहा है किंग, किंग के साथ वल्चर और ग्रिफिन, किंग है, वल्चर और ग्रिफिन है, ये पूछा जा रहा है किसने चित्रित किया है? नाम दिया गया मित्रों मंसूर ने किया है, वेहजाद ने किया है, वशावन ने किया है या फिर मीर सैयद अली ने किया है। किंग है, वल्चर और ग्रिफिन है मित्रों, अच्छी रचना है, इसको बनाने का काम मंसूर का रहा है। तो आप उस्ताद मंसूर के साथ आंसर्स लगाओ, first is the right answers बनाओ मित्रों, ए के साथ आंसर्स लगाओ। सातवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, प्रश्न संख्या सात क्या कह रहा है?
किसने पाथेर पांचाली और हीना फिल्म के लिए चित्र बनाए? हीना फिल्म है, पाथेर पंचाली है। पूछा गया जगदीश स्वामीनाथन ने चित्र बनाए। नाम दिया गया तैयब मेहता ने चित्र बनाए। नाम दिया गया एम एफ हुसैन ने चित्र बनाया और नाम दिया गया राम कुमार ने चित्र बनाया। सही जवाब देना पाथेर पांचाली के लिए मित्रों जो चित्र रचना होती है एम एफ हुसैन के द्वारा की जाती है, तो सही जवाब आपको वी के साथ देना पड़ेगा, B is the right answer बनाना पड़ेगा। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे तो आठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे होगा। आपसे कह रहा है किसने रंगीन खड़िया से चित्रण करना अधिक पसंद रहा? तो रंगीन खड़िया से चित्रण कौन करता था? पिकासो करते थे, एदगार देंगा करते थे, वानगो करते थे या फिर पॉल सेजान करते थे। रंगीन खड़िया से चित्रण करने का जो काम रहा मित्रों वो एदगार देंगा का रहा है, तो आपको सही जवाब एदगार देंगा लगाना पड़ेगा। C is the right answers बनाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन नौ नंबर आएगा, आपकी स्क्रीन पे है, कलर विस्कोसिटी प्रिंटिंग के लिए लोकप्रिय बनाया। कलर विस्कोसिटी प्रिंटिंग को लोकप्रिय कैरोल समर्स ने बनाया है, स्टैनली हेटर ने बनाया है, पॉल लेग्रेन ने बनाया या फिर विलियम ब्लैक ने बनाया। कलर विस्कोसिटी प्रिंटिंग को लोकप्रिय बनाने का जो काम रहा मित्रों वो स्टैनली हेटर का रहा है, तो आपको सही जवाब स्टैनली हेटर देना पड़ेगा। C is the right answers बनाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन दस नंबर आता है, आपकी स्क्रीन पे है मित्रों, कह रहा है छापाकार देवराजी डकोजी। छापाकार हैं देवराज डकोजी, इनका जन्म उन्नीस सौ चौवालीस में कहाँ हुआ? नाम दिया गया हैदराबाद में हुआ, लखनऊ में हुआ, चेन्नई में हुआ या फिर नई दिल्ली में हुआ। देवराज डकोजी का जन्म कहाँ हुआ मित्रों? तो उन्नीस सौ चौवालीस में हैदराबाद में हुआ है, इसलिए आपको सही जवाब हैदराबाद देना पड़ेगा, यानी first is the right answer बनाना पड़ेगा। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, आपसे कह रहा है मित्रों चित्रगुप्त मंदिर जो खजुराहो का एकमात्र सूर्य मंदिर है उसका निर्माण कराया था। नाम दिया गया पार्श्वनाथ ने कराया, गजेंद्रनाथ ने कराया, धंगदेव ने कराया या फिर जयदास ने करवाया। मित्रों चित्रगुप्त मंदिर जो खजुराहो यही छतरपुर मध्य प्रदेश वाला है, उसका जो सूर्य मंदिर है आपको हमने दृश्य भी दिखाया होगा जब लेटेस्ट में हम अभी गए थे, प्रीवियस ईयर में गए थे ना, तो आपको हमने दृश्य दिखाया होगा। तो धंगदेव के द्वारा बनवाया गया है, सूर्य को समर्पित मंदिर है। आप वीडियोस देख लीजिएगा, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दे रहे हैं। तो सही जवाब आप वी के साथ लगाओ, V is the right answers बनाओ। अगला क्वेश्चन तीन नंबर आएगा, आपकी स्क्रीन पे है मित्रों। कहा जा रहा है सांगला, सांगला है, शालिग्राम है, बलदेव हैं, ये किसके प्रसिद्ध चित्रकार थे? नाम दिया गया मित्रों राय सिंह के प्रसिद्ध चित्रकार थे, बख्तावर सिंह के प्रसिद्ध चित्रकार थे, निहाल चंद्र के प्रसिद्ध चित्रकार थे या फिर प्रताप सिंह के प्रसिद्ध चित्रकार थे। सांगला हो, शालिग्राम हो, बलदेव हो, ये किसके चित्रकार हैं मित्रों? तो सही जवाब बख्तावर सिंह के चित्रकार हैं। सही जवाब सी के साथ लगाना है, C is the right answers बनाना है। अगला क्वेश्चन तीन नंबर देखेंगे, आपकी स्क्रीन पे है। पूछा गया कृष्ण की आठ गोपियां एक हाथी के रूप में किस शैली में चित्रित हैं? कृष्ण की आठ गोपियां एक हाथी के रूप में कौन सी शैली में चित्रित हैं? शेखावटी में है, बंगाल में है, पटना में है या फिर इनमें से कोई नहीं। कृष्ण की आठ गोपियां एक हाथी के रूप में चित्रित हैं मित्रों, ये शेखावटी शैली में चित्रित हैं। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ देना है, A is the right answer लगाना है। अगला क्वेश्चन चार नंबर आएगा, आपसे पूछा जा रहा है सिर्रे असरार। सिर्रे असरार यानी रहस्यों का रहस्य जैसा प्रमुख पुस्तक किसका है? नाम नूरजहां का दिया गया, अकबर का दिया गया, दारा शिकोह का दिया गया और हुमायूं का नाम दिया गया। सिर्रे असरार की अगर बात आती है मित्रों तो औरंगजेब का एक प्रिय भाई होता है दारा शिकोह, जिसकी मुंडी काट करके औरंगजेब शाहजहां को भेंट करता है। शाहजहां उनके फादर होते हैं ना, तो उनको भेंट करता है। तो सिर्रे असरार जो रहस्यों का रहस्य पुस्तक है दारा शिकोह ने लिखी मित्रों, तो सही जवाब वी के साथ लगा लो, V is the right answer बना लो। दारा शिकोह एक धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्ति था मित्रों, तो सही जवाब वी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन पाँच नंबर है, आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है हिंडोला महल का निर्माण हुंग शाह हुंग शाह ने डाटा डाट में करवाया। अब ये हिंडोला महल के आपके मांडू मध्य प्रदेश में है, क्या पटना बिहार में है, लखनऊ यूपी में है या फिर पुरी उड़ीसा में दिया गया। हिंडोला महल की अगर बात आती है मित्रों तो मांडू मध्य प्रदेश आंसर बनता है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना पड़ता है। अगला क्वेश्चन छः नंबर आएगा, आपसे पूछा जा रहा है अतारकिन का दरवाज़ा। अतारकिन का दरवाज़ा का निर्माण इल्तुतमिश ने डाटा डाट में करवाया था, दिल्ली में करवाया, नागौर राजस्थान में करवाया, लखनऊ में करवाया या फिर कानपुर में करवाया। अतारकीन का दरवाज़ा का निर्माण इल्तुतमिश ने कहाँ करवाया मित्रों? तो आपके नागौर राजस्थान में हुआ है इसका निर्माण। सही जवाब आपको सी के साथ देना पड़ेगा, C is the right answers बनाना पड़ेगा। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन सात नंबर है, आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है नासिक गुफा जो गोदावरी नदी के किनारे नासिक जिला महाराष्ट्र में है, इसमें कुल कितनी गुफाएं हैं मित्रों? दस गुफाएं हैं, छब्बीस गुफा है, सत्रह गुफा है या फिर तीस गुफा है। नासिक गुफा की अगर बात आती है तो सत्रह गुफा होता है, महाराष्ट्र राज्य में है। सही जवाब वी के साथ लगाओ, V is the right answers बनाओ। अगला क्वेश्चन आठ नंबर है, आपकी स्क्रीन पे है। आदि मानव पानी पीने के लिए किसका प्रयोग करता था? नाम दिया गया कुआं का प्रयोग किया, नदी का प्रयोग किया, चापाकल का प्रयोग किया या फिर नलकूप का प्रयोग किया। मित्रों आदि मानव की बात होती है, आदि मानव जो पानी पीते थे मित्रों आप जानते होंगे, नदी का पानी और वो तालाब का पानी पीते थे, इसलिए हमें सही जवाब नदी लगाना पड़ेगा, यानी C is the right answer बनाना पड़ेगा। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे। नौ नंबर क्वेश्चंस होगा आपकी स्क्रीन पे होगा मित्रों। आपसे कह रहा है अजीत नैनन, अजीत नैनन जी डाटा समाचार पत्र में कार्टूनिस्ट हैं। नाम दिया गया टाइम्स ऑफ इंडिया में है, राष्ट्रीय सहारा में है, इंडिया टुडे में है या फिर हिंदुस्तान में है।
अजीत नैनन जी कौन से समाचार पत्र में एज अ कार्टूनिस्ट है मित्रों? तो सही जवाब इंडिया टुडे ग्रुप बनेगा। सही जवाब वी के साथ लगाना पड़ेगा, V is the right answer देना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन दस नंबर है, आपसे कह रहा है जयपुर का जंतर मंतर जैसा चित्र किसने बनाया? नाम सुरेश शर्मा का दिया गया, मोहन शर्मा का दिया गया, पीटी रेड्डी का दिया गया और जसवंत सिंह का नाम दिया गया। मित्रों आपको बताना है जयपुर का जंतर मंतर जैसा चित्र किसने बनाया? मोहन शर्मा ने बनाया। मित्रों जयपुर यानी राजस्थान, राजस्थान के मुख्यमंत्री वर्तमान में कौन हो गए? आप जानते हैं भजन लाल शर्मा जी हैं। भजन लाल शर्मा जी आ गए, लाल शर्मा जी आ गए। पहली बार के विधायक भजन लाल शर्मा जी जो है भाजपा शासित राज्य में मुख्यमंत्री हैं, आप जानते हैं। तो सही जवाब आप सी के साथ लगा लो मित्रों इसके लिए, जयपुर का जंतर मंतर के लिए। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे। अगला क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे ये रहा। क्या कह रहा है मित्रों आपसे? आपसे कह रहा है बैठा हुआ मुक्केबाज। बैठा हुआ मुक्केबाज निम्नलिखित में से किस कला से संबंध रखता है? नाम ग्रीक कला है, जर्मन कला है, ग्रीको रोमन कला है, इंडो इंस्ट्रक्शन कला है। बैठा हुआ मुक्केबाज जैसा रचना मित्रों ग्रीक कला की देन है, तो सही जवाब आपको ग्रीक कला के साथ देना है। First is the right answers लगाना है। अगला क्वेश्चन दो नंबर आएगा। पूछ लिया गया प्रसिद्ध मूर्ति शिवसती, क्या शिवसती ये काष्ठीय माध्यम में है, किसकी है? श्रीधर महापात्रा की है, राजीव लोचन जी की है, एस जी श्रीखांडे जी की है या फिर लतिका कट जी की है। प्रसिद्ध मूर्ति शिवसती जो है ये काष्ठ माध्यम में है मित्रों, और राजीव महापात्रा की नहीं श्रीधर महापात्रा की है। तो आपको सटीक आंसर्स फर्स्ट के साथ लगाना है, Shridhar Mahapatra is the right answers बनाना है। अगला क्वेश्चन तीन नंबर देखेंगे मित्रों। प्रश्न संख्या तीन कह रहा है भारत भवन यानी इंडिया हाउस लंदन में भित्तीय चित्र किसने बनाए थे? नाम विनोद बिहारी मुखर्जी का है, सतीश गुजराल का है, ललित मोहन सेन का है और डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल का है। आपसे नाम दिया गया भारत भवन इंडिया हाउस लंदन में भित्तीय रचना किसने बनाई? मित्रों ललित मोहन सेन ने ऐसी भित्तीय रचना मेंटेन की है। तो आपको सही जवाब वी के साथ लगाना पड़ेगा, B is the right answers देना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन आता है जो आपका चार नंबर है, आपसे कह रहा है कैंटे काब का संबंध किस कला से है? नाम दिया गया मुस्लिम कला से है, बौद्ध कला से है, ईसाई कला से है या फिर यूनानी कला से है। कैंटे काब का संबंध किससे देखेंगे तो कैंटे काब का संबंध आपके ईसाई कला से हो जाएगा मित्रों। सही जवाब वी के साथ बन जाएगा, V is the right answers लगाओ। अगला क्वेश्चन पाँच नंबर आता है, आपसे पूछ लिया गया मित्रों when winter comes, when winter comes ये प्लास्टर में है, इसके कृतिकार कौन है? रामकिंकर वैद्य जी हैं, सांखो चौधरी जी हैं, डीपी राय चौधरी जी हैं या फिर सुधीर रंजन खास्तगीर जी हैं। When winter comes की अगर बात होती है तो प्लास्टर में रचना है मित्रों, पूछा गया किसकी है? डीपी राय चौधरी की है। तो सही जवाब देवी प्रसाद राय चौधरी लगा लो, B is the right answers बना लो। अगला क्वेश्चन छः नंबर आएगा, आपके स्क्रीन पे होगा, आपसे कह रहा है बारवाड़ महिला।
मारवाड़ महिला पेंटिंग किसकी है मित्रों? नाम एन एस बेंद्रे का दिया गया, के जी सुब्रमण्यम का दिया गया, ज्योति भट्ट का दिया गया और शांति दवे का दिया गया। मारवाड़ महिला पेंटिंग किसकी है मित्रों? तो मारवाड़ महिला पेंटिंग आपकी नारायण श्रीधर बेंद्रे की है। सही जवाब एन एस बेंद्रे लगा लो, first is the right answer बना लो। अगला क्वेश्चन सात नंबर आएगा। आपसे पूछा गया द रॉयल एकेडमी लंदन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? द रॉयल एकेडमी लंदन ये पूछा जा रहा है माइकल आर्टन के द्वारा जो है स्थापित किया गया, फ्रांसिस बेकन के द्वारा स्थापित किया गया, डेविड आर नेस्ले के द्वारा स्थापित किया गया या फिर सर जोइसा रेनाल्ड्स के द्वारा स्थापित किया गया। द रॉयल एकेडमी लंदन की अगर बात आती है मित्रों, ये जो आपका स्थापना की बात होती है सर जोइसा रेनाल्ड्स का नाम आता है, तो सही जवाब डी के साथ देना पड़ जाएगा, यानी D is the right answer बनाना पड़ जाएगा। अगला क्वेश्चन आठ नंबर आ रहा है, आपकी स्क्रीन पे है। पूछा जा रहा है अशोककालीन स्तंभ के शीर्ष पर आकृतियां हैं। नाम दिया गया यक्षिणियों की आकृति है, राजाओं की आकृति है, पक्षियों की आकृति है या फिर पशुओं की आकृति है। अशोककालीन स्तंभ के शीर्ष पर कौन सी आकृति है मित्रों? सही जवाब पशुओं की आकृति है। सही जवाब डी के साथ बन रहा है, D is the right answer बन रहा है। अगला क्वेश्चन नौ नंबर पूछा जा रहा है, आपसे कह रहा है पाषाण मूर्ति रावण कैलाश पर्वत को हिलाता हुआ। रावण कैलाश पर्वत को हिला रहा है, कहाँ निर्मित है? अजंता में है, कोणार्का में है, एलोरा में है या फिर खजुराहो में है। रावण कैलाश पर्वत को हिला रहा है, ऐसा दृश्य जहाँ चौंतीस गुफाएं पाई जाती हैं वहाँ है। तो आपको सही जवाब एलोरा देना पड़ेगा, आपको सही जवाब वी के साथ लगाना पड़ जाएगा, यानी V is the right answer देना पड़ जाएगा। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे, दस नंबर क्वेश्चन है। आपसे पूछा गया सबसे पहले भारत में बैले कला, बैले कला की स्थापना की उदय शंकर ने की, शारंगदेव ने की, गुरुदत्त ने की या फिर अन्ना पावलेवा के द्वारा किया गया। सबसे पहले भारत में बैले कला की स्थापना किसने की? बैले कला की स्थापना सबसे पहले भारत देश में उदय शंकर के द्वारा की जाती है। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है, A is the right answers देना है। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे तो अगला क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे क्या कह रहा है मित्रों, अलवर का प्राचीन नाम था। अलवर का पुराना नाम क्या था? अल्लपुर था, अलीगढ़ था, शल्वपुर था या फिर अलाउद्दीन था। मित्रों आप जानते हैं अलवर राज्य का जो पुराना नाम था वो शल्वपुर था। तो आपको सही जवाब वी के साथ लगाना होगा, B is the right answers देना होगा। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे तो अगला क्वेश्चंस दो नंबर होगा। आपसे कह रहा है मित्रों, सुखवीर सिंह संगल किस विधा के जाने माने चित्रकार थे? नाम दिया गया तैलीय विधा के थे, एक्रेलिक माध्यम के थे, वास माध्यम के थे या फिर इंस्टॉलेशन माध्यम के थे। सुखवीर सिंह सिंघल कौन सी विधा के जाने माने कलाकार थे? तो मित्रों, सुखवीर सिंह सिंघल का जो संबंध आता है वो वास विधा के साथ आता है। आपको सही जवाब वी के साथ लगाना है, B is the right answers बनाना है। अगले क्वेश्चंस पे चलें तो तीन नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है विख्यात चित्र पथ का अंत, पथ का अंत किसका है? नाम दिया गया अवनींद्र नाथ टैगोर का है, गगनेंद्र नाथ टैगोर का है, असित कुमार हालदार का है और राम किंकर बैज का है। पथ का अंत किसकी रचना है मित्रों? पथ का अंत जैसी बढ़िया रचना के लिए अवनींद्र नाथ टैगोर का नाम लगाना पड़ेगा। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ यानी ए के साथ लगाना पड़ेगा। A is the right answers लगाओ। चार नंबर क्वेश्चंस पे चलेंगे। आपसे कह रहा है फादर ऑफ एस्थेटिक्स किसे कहते हैं? फादर ऑफ एस्थेटिक्स किसे कहते हैं मित्रों? अरस्तु को कहते हैं, बामगार्टन को कहते हैं, सुकरात को कहते हैं या फिर वात्स्यायन को कहते हैं। तो जब बात ऐसी आए फादर ऑफ एस्थेटिक्स के लिए तो आप आंसर्स बामगार्टन के साथ लगाना, C is the right answers बनाना। अगला क्वेश्चन पाँच नंबर होगा। आपसे कह रहा है मित्रों, बाटिक विधा के उल्लेखनीय कलाकार हैं। नाम प्रभा पवार है, रमेश साथी हैं, सुदर्शन धीर हैं और उपयुक्त सभी हैं। बाटिक विधा के उल्लेखनीय कलाकार कौन हैं? तो बाटिक विधा में प्रभा पवार भी हैं, सुदर्शन धीर भी हैं, रमेश साथी भी हैं, इसलिए आपको सही जवाब डी के साथ लगाना है। D is the right answers बनाना है। अगला क्वेश्चन छः नंबर देखेंगे। पूछ लिया गया कला एक प्रकार का प्रतीक है, सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। नाम अरस्तु का आता है, रोजर फ्राई का आता है, प्लेटो का आता है और सुजैन के लैंगर का नाम आता है। कला एक प्रकार का प्रतीक है मित्रों, ऐसा जो सिद्धांत दिया गया वो सुजैन के लैंगर के द्वारा दिया गया। तो सही जवाब डी के साथ लगा लेना, D is the right answers बना लेना। अगला क्वेश्चन सात नंबर आएगा, आपसे पूछ लिया गया है प्रसिद्ध चित्र कला sorry call of unity, call of unity किसने चित्रित किया? नाम नित्यानंद महापात्रा का है, श्रीधर महापात्रा का है, रणवीर सिंह बिष्ट का है और रामबी सुतार का है। प्रसिद्ध चित्र है call of unity. Call of unity किसने चित्रित किया मित्रों? नित्यानंद महापात्रा के द्वारा बनाई गई रचना है। तो आपको सही जवाब फर्स्ट के साथ देना है, इज द राइट आंसर्स लगा लेना है। अगले क्वेश्चंस पर चलेंगे। आठ नंबर क्वेश्चंस आ गया। आपसे कह रहा बिहार की मधुबनी कला को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे प्राप्त है? मधुबनी को प्रकाश में नंदलाल आचार्य लाए, भास्कर कुलकर्णी लाए, कनिंघम लाए या फिर डब्ल्यू जी आर्चर लाए। तो बिहार की मधुबनी कला को प्रकाश में लाने का जो काम रहा वो भास्कर कुलकर्णी जी का रहा, इसलिए सही जवाब आप सी के साथ लगाना। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन नौ नंबर आ रहा है। आपसे पूछ रहा है भारतीय विज्ञापन समिति की स्थापना कब हुई? नाम उन्नीस सौ बावन का है, उन्नीस सौ का है, उन्नीस सौ सैंतालीस का है और उन्नीस सौ सड़सठ का है। भारतीय विज्ञापन समिति की स्थापना कब हुई मित्रों? तो भारतीय विज्ञापन समिति की स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई है, इसलिए हमें सही जवाब फर्स्ट के साथ देना है। A is the right answer बनाना है। अगला क्वेश्चन दस नंबर आएगा, आपसे पूछा जा रहा है सौंदर्य भगवान का हस्तक्षेप है या कथन किसका है? सौंदर्य भगवान का हस्तक्षेप है, ये हेगल ने कहा, पिंकेट ने कहा, इमरसन ने कहा या फिर शोपेनहावर ने कहा है। सौंदर्य भगवान का हस्तक्षेप है ऐसा कथन इमरसन का है मित्रों, तो सही जवाब वी के साथ लगा लो, V is the right answer बना लो। मित्रों अब आपको ओवरऑल बताना है आज के इस 50 क्वेश्चंस के रिवीजन में आपके कितने क्वेश्चंस सही गए हैं, ईमानदारी के साथ बताना मित्रों। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना जिससे नोटिफिकेशन टाइम से मिले और आप चैनल का भरपूर लाभ टाइम से ले सको, क्योंकि बहुत सारी पेड क्लास भी आपको कुछ क्षणों के लिए पब्लिक देखने को मिल जाती हैं, तो उनसे आपको अगर बेनिफिट लेना है तो बेल आइकन जरूर प्रेस करना। चौबीस का नया साल है तो नई उमंगों के साथ, नए जोश के साथ अब आपको लगना है और अपनी तैयारी बेहतर करनी है। मिलते हैं क्षण में, तब तक के लिए दिल से सल्यूट, जय हिंद।